रविवार को स्थानिक अपराध शाखा nagpur ग्रामीण की टीम ने तंबाकू के अवैध कारखाने में रेड मारकर 20 लाख रुपयों का तंबाकू जब्त किया है। यह रेड सावनेर तहसील क्षेत्र के खापा थाना अंतर्गत वेलतूर परिसर में की गई है। वेलतूर के शिवाजी रामचंद्र वाट इनके खेत में दो रूम बने हैं। इन रूम में सुगंधित तंबाकू बनाकर उसे पाउच में पैकिंग किया जा रहा था। यह जानकारी स्थानिक अपराध शाखा के आशीष मुंगले को मिली थी। इनकी टीम के साथ ही महेश फुलबेल, किशोर वानखेड़े, राजू रेवतकर को साथ लेकर आशीष मुंगले इन्होंने कारखाने में रेड मार दी। घटना की जानकारी आशीष मुंगले ने इंचार्ज सहायक पुलिस निरीक्षक राजू करमलवार और अपराध शाखा पुलिस निरीक्षक ओम प्रकाश कोकाटे को देकर उनके मार्गदर्शन में आगे की कार्रवाई की है। अन्न सुरक्षा अधिकारी अमरनाथ सोनटक्के इन्हें घटनास्थल बुलाया गया। घटनास्थल से एक सौ बावन किलो मजा, 108 हुक्का शीशा तंबाकू और एक सौ पचानवे किलो बिना लेबल का तंबाकू जिसकी कीमत 17 लाख बताई गई। तंबाकू बनाने की मशीनें जब्त की गई है। जांच करने के बाद दुर्गेश विजय अग्रवाल मानकापुर, आनंद बालाजी वाड़ीचार निवासी भरतवाड़ा nagpur, रामेश्वर निनावे दहेगांव वस्ती विजय प्रभाकर दुमरे पारडी nagpur इनके खिलाफ मामला दर्ज किया गया। दुर्गेश विजय अग्रवाल अभी फरार बताया जा रहा है। पुलिस उसकी खोज में है। ग्रामीण पुलिस अधीक्षक विशाल आनंद इनके नेतृत्व में यह पहली बड़ी कार्रवाई स्थानिक अपराध शाखा टीम ने की है। खास INBCN NEWS के लिए कैमरा पर्सन आशीष राउत के साथ अरुण महाजन।